सब्सक्राइब कीजिए technoin चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friend, this is Bhaskar and you are watching technoin. एक हर लोगों के मन में एक क्वेश्चन होता है कि मेरा कंप्यूटर जो है वो slow बन गया है। कुछ भी कंप्यूटर ओपन करने के टाइम, शट डाउन करने के टाइम, फाइल सर्च करने के टाइम एंड कुछ भी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर ओपन करने के टाइम में भी ये बन जाता है slow. क्यों होता है ये slow? Why your computer is running slow? जबकि आपके पास एक बढ़िया लैपटॉप एंड डेस्कटॉप है, उस पर हो सकता है बढ़िया सा operating system, upgraded version of software, तब भी ये हो गया है slow. क्यों होता है slow? इसका रीजन क्या है, क्या रीजन है बिहाइंड this, तो आज उसी के बारे में बताऊंगा। Stay tuned till and hit like if you like this video and don't forget to subscribe this channel. So let's start. दोस्तों, first one is maximum startup programs. Startup programs यानी कि जब कोई सॉफ्टवेयर आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम या कुछ भी ऑपरेटिंग सिस्टम या आप जब कंप्यूटर और लैपटॉप को ऑन करेंगे तब उसके साथ साथ वो जो प्रोग्राम्स है, एप्लीकेशंस है, वो ऑन होंगे। तो जब कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो तो लास्ट में एक चेकबॉक्स करके ऑप्शन आता है कि उसको येस या नो करे, ताकि ये जो स्टार्टअप प्रोग्राम्स है, ये जो सॉफ्टवेयर है वो विंडोज़ के साथ स्टार्ट होंगे या ना होंगे। तो always you uncheck that option, ताकि आपका जो कंप्यूटर स्टार्ट होने के टाइम में ये स्लोअर ना बने। दोस्तों, next one is spyware. Spyware क्या होता है? Spyware is a malicious program. एक मेलिशियस प्रोग्राम होता है जो अनवांटेड पर्सन आपके कंप्यूटर पे इंस्टॉल कर सकता है विदाउट इन्फॉर्मिंग योरसेल्फ। जो सॉफ्टवेयर भेज सकता है एक ईमेल पे, एक लिंक के थ्रू, और भेज सकता है कुछ भी सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे, और भेज सकता है कुछ भी क्रैक वर्जन सॉफ्टवेयर के साथ साथ। जब ये स्पाईवेयर इंस्टॉल हो, होता है आपके कंप्यूटर पे, then वो स्पाईवेयर आपके कंप्यूटर को ट्रेस करते रहेंगे हर वक्त, हर time when your computer is running. Then क्या होता है, आपका कंप्यूटर है जो slow बन जाता है क्योंकि बैकग्राउंड में वो स्पाईवेयर प्रोसेस में रहता है। दोस्तों, next one is very common, that is insufficient of RAM memory. Sufficient RAM होना आजकल बहुत ज़रूरी हो गया है क्योंकि आजकल हम लोग अपने लैपटॉप पे और डेस्कटॉप पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रोग्राम चलाते हैं। तो अगर आपके पास सफिशिएंट एक रैम है then आपका जो कंप्यूटर है वो फास्ट चलेंगे। अगर आपके पास एक आ, कम रैम वाला एक पीसी है then वो पीसी जो है वो slow बनेंगे, वो slow चलेंगे। मान लीजिए आप एक गेम प्ले कर रहे हो जिसका साइज़ है, बैकग्राउंड प्रोसेसिंग जो साइज़ है वो वन जी बी का है एंड आपका जो रैम है वो वन जी बी का ही है, then आपका जो गेम है, गेम पूरा का पूरा रैम को ले लेंगे।
तो बैकग्राउंड अगर मान लीजिए साथ साथ कुछ दूसरा प्रोग्राम आप चलाना चाहते हो, एक म्यूजिक प्ले करना चाहते हो, then उसका जो है वो नहीं चल पाएंगे, वो that will be become very slower. Then आपका जो पीसी है वो फास्ट होने में बहुत टाइम लगेंगे। तो ध्यान में रखिए, जब भी कुछ पीसी आप नया पीसी खरीदेंगे, हार्ड डिस्क से ज़्यादा आप ध्यान दीजिए रैम पे। दोस्तों next one is common hardware problems like RAM खराब होना, हार्ड ड्राइव खराब होना और आपके जो सीपीयू है, सीपीयू के अंदर जो केबल्स है, केबल्स बहुत खिसरी होना, और तब भी आपका जो कंप्यूटर है बन सकता है slow. तो ये ये जो कारण मैं बताया वो आप ध्यान में रखिए। जब कभी आपका जो computer slow बनेंगे तब आपका जो रैम है उसको क्लीन कीजिए, उसको खोल के थोड़ा साफ कीजिए, उसके बाद फिर से लगाए लगाइए, तब भी आपका जो कंप्यूटर है तो थोड़ा जो है फास्ट बन सकता है। दोस्तों next one is poor security software. Poor security software means poor antivirus. आजकल एंटीवायरस बहुत सारा है मार्केट पे, उसका जो प्राइस है प्राइस बहुत डिफर करता है, बहुत डिफरेंट है। मान लीजिए एक सॉफ्टवेयर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, उसका प्राइस है थाउजेंड रुपीज़ एंड उस another one is five hundred rupees and जो फंक्शन है सेम है, पर ये जो प्राइस डिफरेंस होता है क्यों है? क्योंकि उसका जो बैकग्राउंड एल्गोरिथम है, एल्गोरिथम के कारण ये जो सॉफ्टवेयर है उसका प्राइस जो है वो प्राइस डिफर करता है। तो आप एक अच्छा वाला एक सॉफ्टवेयर लो ताकि जो बैकग्राउंड में जब आपका एंटीवायरस एंटीवायरस प्रोसेस में रहेंगे तब आपका जो कंप्यूटर है तब वो slow ना बने। आप दूसरा कोई प्रोग्राम्स अगर खोलना चाहते हो, करना चाहते हो, then and you can do smoothly. तो buy one good antivirus and some costly antivirus for your P C. दोस्तों next one is overheating. Overheating यानी कि ज़्यादा गर्म होना। आपका जब लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, ज़्यादा गर्म हो जाता है तब जो उसका हार्डवेयर है वो फंक्शंस, उसका जो फंक्शंस है वो काम करना बंद हो जाएंगे and it causes a permanent damage also. गर्म होने का बहुत सारा कारण हो सकता है। मे बी आप जब लैपटॉप यूज़ कर रहे हो यूज़ कर रहे हो अपने बिस्तर पे, तब भी एक मेन कारण हो सकता है एक लैपटॉप को slow होना। तो याद रखिए, ध्यान में रखिए, आपका जो लैपटॉप है वो बिस्तर पे रखकर यूज़ मत कीजिए। दोस्तों next one is the registry. Registry जो कि हर एक कंप्यूटर पे, हर एक विंडोज पीसी में रहता है। अगर आपका रजिस्ट्री जो है डैमेज हो गया, करप्ट हो गया, then आप फेस कर सकते हो बी एस ओ डी यानी कि ब्लू स्क्रीन ऑफ डेथ, जो कि हम लोग अक्सर बोलते हैं ब्लू स्क्रीन प्रॉब्लम। तब क्या होता है, कभी कभी आपका हार्डवेयर भी फेल हो सकता है। तो ज़्यादा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल ना कीजिए। कभी कभी आपका जो पी, जो पीसी है वो रिस्टोर कीजिए, क्लीन कीजिए, then आपका जो कंप्यूटर का slow प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएंगे, वो वो बन जाएंगे लिटिल फास्टर। दोस्तों next one is virus. Very common, virus बना सकता है आपका कंप्यूटर को वेरी slow. वायरस के लिए आपको करना पड़ेगा बाई डायरेक्शनल फायरवॉल प्रोग्राम, यानी कि इनबाउंड और आउटबाउंड में जो फायरवॉल है, फायरवॉल इनबाउंड एंड आउटबाउंड में कुछ प्रोग्राम्स को आपको करना होगा ब्लॉक एंड कभी कभी करना होगा अनब्लॉक। एंड एक अच्छा वाला एंटीवायरस ले लीजिए, then आपका जो वायरस अटैक है वो ना होंगे and it will become faster. दोस्तों next reason is badly fragmented hard drive. ये क्या होता है, जब हम लोग अपने हार्ड ड्राइव के फाइल के साथ एक्सेस करते हैं, लाइक रीड करना, राइट करना, कॉपी करना, पेस्ट करना, तब ये जो फाइल्स है वो स्कैटर्ड हो जाता है, कहीं कहीं फैल जाता है, ठीक से अलाइन नहीं रहता है, तब बन सकता है आपका जो कंप्यूटर है वो slow. वही एक रीज़न होता है आपका जो कंप्यूटर है वो बन जाता है slow. फाइल का फाइल सर्च करने के टाइम में, फाइल ओपन करने के टाइम में वो बन जाता है slow. To make your computer faster then क्या करना पड़ेगा, डिफ्रैगमेंट करना पड़ेगा। Defragment you will get in the my computer section, right click, manage and in disk management. तो I think you will do defragmentation today now itself. दोस्तों next one is too many Windows and temporary files. यह क्या होता है विंडोज एंड टेम्पोररी फाइल्स? जब आप कोई सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो और ब्राउजिंग कर रहे हो और कुछ भी काम आप आ, आपके कंप्यूटर पे कर रहे हो, then background में विंडोज़ और टेम्पोररी फाइल्स बन जाता है, वो जो है आपका जो कंप्यूटर है वो slow बनने का कारण हो सकता है। तो delete all those Windows and temporary files using some software like TuneUp utilities. दोस्तों next one is the page file. Page file यानी कि page dot S Y S, ये है जो है एक temporary source of memory, temporary memory source, temporary memory होता है जो कि विंडोज आपका जो प्रोग्राम्स है वो ओपन होने के टाइम में यूज करता है that page file. अगर पेज फाइल बहुत ही स्मॉल है then आपका जो कंप्यूटर है वो बन जाएगा slow, and if your page file is larger then आपका जो कंप्यूटर है वो ठीक चलेंगे, फास्ट चलेंगे। दोस्तों आज के एपिसोड में यही था, मैंने दिखाया कि मैंने आपको बताया कि क्या क्या रीजन हो सकता है आपका जो कंप्यूटर है that is it's running slow. तो I think ये जो वीडियो है, ये जो एपिसोड है आपको पसंद आया होगा। अगर अगर पसंद आया then hit the thumbs up button and अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, मैं क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। So thank you for watching.